पार्टनर हमेशा Ex की बातें करता है, आपकी लाइकिंग्स को लेके, अच्छा तुम्हें पनीर की सब्जी पसंद है, उसको भी ना पनीर की सब्जी बहुत ही ज्यादा पसंद थी, और तुम्हारी ये स्माइल बहुत प्यारी है, लेकिन ऐसी ठीक ऐसी स्माइल ना उस लड़के की भी थी। तो अब आपको समझ नहीं आता है कि यार सामने वाला इंसान आपको कॉम्प्लीमेंट दे रहा है या फिर सामने वाला इंसान आपकी इंसल्ट कर रहा है। हम कर क्या सकते हैं इस चीज के लिए? श्री हरिवंश, आप देख रहे हैं Crazy Philosophy, मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पार्टनर हमेशा Ex की बातें करता है, क्या करें ऐसी सिचुएशन में। तीन चीजों को हमको समझने की जरूरत है। Firstly will be understanding what is the exact situation that we are going through और that we are having in our life. Secondly will be understanding why it is happening in our relationship. Thirdly will be understanding what can be done about it. कर क्या सकते हैं हम इस चीज के रिगार्डिंग। सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली सिचुएशन है क्या। आपको कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है कि you are being compared, hence you are being insulted, क्योंकि हर एक इंसान की एक यूनिकनेस होती है और अगर उस यूनिकनेस के ऊपर पर्दा डाल दिया जाए या फिर उसको देखा नहीं जाए और आपको कंपेयर किया जाए किसी दूसरी आइडेंटिटी से, किसी दूसरे ह्यूमन बीइंग से, तो it does not feel good. बुरा लगता है, हर्ट होता है और लगता है कि यार ये क्या मजाक है, ये क्या बात है। किसी भी चीज़ को लेके, आपकी बॉडी को लेके, आपकी लाइकिंग्स को लेके, आपके होम टाउन को लेके, किसी भी चीज़ को लेके सामने वाला इंसान आपको ये फील करवा दे कि यार आपको कहीं ना कहीं कंपेयर किया जा रहा है उससे, उसके Ex से, या फिर कहीं ना कहीं इंसल्ट की जा रही है आपकी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो बुरा लगता है। ऐसी सिचुएशन में बुरा लगता है। अब समझने की कोशिश करते हैं कि होता क्या है। जैसे आपकी आंखें हैं तो सामने वाला इंसान बोले तुम्हारी ऐसी आंखें हैं ना, सेम ऐसी आंखें उसकी भी थी, और तुम्हारी ये स्माइल बहुत प्यारी है, लेकिन ऐसी ठीक ऐसी स्माइल ना उस लड़के की भी थी, उस लड़की की भी थी। तो अब आपको समझ नहीं आता है कि यार सामने वाला इंसान आपको कॉम्प्लीमेंट दे रहा है या फिर सामने वाला इंसान आपकी इंसल्ट कर रहा है। तो आपको लगता है कि यार ये क्या है, मतलब आपकी हाइट को लेके, आपके बॉडी के स्ट्रक्चर को लेके, आपके बालों को लेके, या आपकी लाइकिंग्स को लेके, अच्छा तुम्हें पनीर की सब्जी पसंद है, उसको भी ना पनीर की सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद थी, तो आपको लगता है कि यार ये हम करें क्या ऐसी सिचुएशन में। कई बारी हम जो है झेलने की कोशिश करते हैं, बेयर करने की कोशिश करते हैं, कई बारी हम बम के तरीके से फट भी जाते हैं, हमें समझ नहीं आता है। तो इसीलिए इस चीज़ के ऊपर बातचीत करने की ज़रूरत है कि करना क्या चाहिए ऐसी परिस्थितियों में। अब दूसरी चीज़ है कि सामने वाला इंसान ऐसा कर क्यों रहा है, मतलब वाई इट इज हैपनिंग, क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि सामने वाला इंसान अभी तक उसके पास्ट में स्टक है, सामने वाला इंसान अभी तक स्टक है उसके Ex में, तो उसको वही सब कुछ दिखाई दे रहा है, उसको वही चेहरा दिख रहा है, उसको वही स्माइल दिख रही है, उसको वही आंखें दिख रही है, उसको वही उसकी लाइकिंग्स, उसकी डिसलाइकिंग्स, उसका होम टाउन, उसके बारे में क्या, उसका करियर। अच्छा तुम सीए हो, वो भी सीए था, वो भी सीए थी, अच्छा अच्छा वो तो मतलब हर एक चीज़ को लेके आपको जो है डाउनग्रेड कर दिया जाए, आपकी वैल्यू डाउन कर दी जाए, या फिर आपकी बुराई एक तरीके से सेंस ऑफ फील होता है कि यार यू आर बीइंग इंसल्टेड, समझ रहे हो आप, और अंदर से बहुत ही गंदा फील होता है। तो ऐसा हो रहा है क्यों? क्योंकि सामने वाला इंसान अभी भी स्टक है उसके पास्ट में, उसके Ex में, उसकी Ex की मेमोरीज में वो अभी तक स्टक है, उस चीज़ से निकल नहीं पाया है, उसने अभी तक ओवरकम किया नहीं है, जिसकी वजह से वो पूरी की पूरी कहानी अभी तक चल रही है, पूरा का पूरा। या फिर मान लो कभी कभार बातचीत हो रही है, अच्छा उसका भी ऐसा था, अच्छा यार वो इंसान आज मेरी लाइफ में होता तो मतलब लाइफ में तो आज अलग ही सीन होता, लाइफ के तो अलग ही मजे होते, I miss him so badly, I miss her so badly, दुनिया भर की बातें। तो हमको लगता है कि यार फिर हम ये Relationship कंटिन्यू ही कर रहे हैं, अगर आप खुश ही नहीं हो मेरे साथ, अगर आप सेटिस्फाइड ही नहीं हो मेरे साथ और आपको अपने Ex में ही जाना है, तो हमारे मन में एक क्वेश्चन आता है कि then why to continue this relationship. तो जाहिर सी बात है एक जेन्युइन क्वेश्चन है। अब तीसरी चीज हमको समझने की है कि what can be done about it, हम कर क्या सकते हैं इस चीज के लिए, क्या कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं सामने वाला इंसान कभी कभार, चलो ठीक है उसको टाइम हो गया है and he and she is working on it और वो चीज़ों को भूलने की कोशिश कर रहा है, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, कभी कभार उससे हो गया, चलो ठीक है वो बात निकल गई Ex की या ऐसा कुछ हो गया, तो कोई बात नहीं, आप इसको एक नॉर्मल नोट पे लीजिए और चीज़ों को भूलने की कोशिश कीजिए। अगर आपको लगे कि यार डेली का ऐसा ये हिस्सा बन गया है पार्ट ऑफ लाइफ और हमेशा ही वो Ex की बातें या हमेशा वो जैसे आप बातचीत भी कर रहे हो, आमने सामने बैठे हो तो वो सामने वाला इंसान कहीं और खो गया, तो वो बातचीत ही उसका कुछ अलग ही सेंस में चला गया, या फिर बातचीत हो रही है फिर घुमा फिरा के जो बातचीत वो Ex पे ही आ जा रही है उसकी, या फिर घुमा फिरा के वो Ex को कॉन्वर्सेशन में लेके आ जा रहा है, then we need to make a decision about it. फिर हमको सामने वाले इंसान को ऑन अ सीरियस नोट आमने सामने बैठ के बातचीत करने की जरूरत है कि जी ऐसे तो नहीं चलने वाला और ऐसे चलेगा भी नहीं और मेरे को चलता ही नहीं ऐसे। सिंपल सा हमने बोल दिया कि ऐसे तो नहीं चलने वाला है। फिर बोले सामने वाले इंसान फिर करें क्या, तो या तो ठीक है आपके मन में चल रहा है तो उन चीज़ों को मन में रखो, मेमोरीज को, उसको एक्सप्रेस करने की जरूरत नहीं है। और अगर आपको लगता है कि नहीं अभी तक आप ओवरकम नहीं कर पाए हो और आपको ओवरकम करने में टाइम लगेगा, तो you take your time, you heal yourself. जब आपको लगे कि you are ready for a relationship, आप मेंटली रेडी हो, आप इमोशनली रेडी हो, then you can contact me, then you can reach out to me. लेकिन अगर ऐसे आप कंटिन्यू करना चाहते हो कि आप तन से मेरे साथ हो, मन से अपने Ex के साथ हो, then please I am really not interested. और मेरे पास इतना, अ, फालतू का टाइम है भी नहीं कि हम ऐसे लोगों को टाइम दें जो तन से तो हमारे साथ हो लेकिन मन से कहीं और ही हो, तो कोई मतलब तो बनता नहीं है। अगर मतलब एक अच्छे और एक सच्चे Relationship की पहचान क्या है कि आप तन से सामने वाले इंसान के साथ हो, मन से भी सामने वाले इंसान के साथ हो, केवल और केवल तन से हो मन से आप किसी और इंसान के साथ जुड़े हुए हो या फिर एक एक अलग ही इमेजिनरी दुनिया में आप ढूंढ रहे हो कि यार वो इंसान होता तो कितना अच्छा होता, वो इंसान होता तो फिर तो बेस्ट ही होता, तो ये चीज़ तो जी गलत है। तो सामने वाले इंसान से खुल के बात कीजिए। अगर मेरे हिसाब से अगर आप खुल के बातचीत करते हैं, अगर सामने वाला इंसान समझता है आपको, थोड़ी भी वैल्यू है उसके दिल में आपके लिए, तो फिर कहीं ना कहीं सामने वाला इंसान इन चीज़ों के ऊपर वर्कआउट करेगा, चीज़ों को भूलने की कोशिश करेगा, आगे बढ़ने की कोशिश करेगा और उसकी बातचीत नहीं करेगा, अपने Ex को लेके नहीं आएगा। और अगर फिर भी ऐसा होता है कि नहीं, सामने वाला इंसान कंटिन्यू करता है इन चीज़ों को, then you can make a decision about it. इतना झेलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप फिर परेशान हो जाएंगे, आपके खुद के अंदर इनसिक्योरिटीज़ आ जाएंगी कि यार हम क्या हैं फिर, समझ रहे हो आप? क्योंकि हर एक इंसान एक अलग आइडेंटिटी है, हर एक इंसान एक अलग इंडिविजुअलिटी है, और अगर उसके ऊपर कोई क्वेश्चन रेज करे या फिर आपको कंपेयर करने की कोशिश करे तो फिर खुद में इनसिक्योरिटीज आएंगी और आपको लगेगा कि यार हमारे अंदर काबिलियत नहीं है, हमारे अंदर मतलब इतनी वर्थ नहीं है, समझ रहे हो आप? तो इसके लिए we have to make a decision about it और फिर उसके हिसाब से हम आगे बढ़ सकते हैं। और अगर फिर भी लगता है कि नहीं कुछ नहीं होता है, सब कुछ ऐसा ही है, तो आप अपने हिसाब से अपना एक डिसीजन ले सकते हैं। क्योंकि देखिए ultimately it is your life, your decision matters. अगर ऐसा होता है कि नहीं चलो ठीक है मेरे को चलता है तो ठीक है भैया चलाओ, और अगर ऐसा लगता है कि नहीं it is bothering me very much, तो you can make a decision about it and you can go ahead in life. बस इतना ही कहना चाहता था आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको वन ऑन वन गाइड करूं, एक फ़ोन कॉल के थ्रू या एक वीडियो कॉल के थ्रू, तो आप पेड प्राइवेट कॉल बुक कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरी टीम को eight two nine zero three four three zero one four पे। Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. प्राणधन Shri Radha Vallabh Lal bless you my friend. जय हिंद, जय भारत।